PCS current news में अभी की खबर है, कौन है नए नौसेना प्रमुख? हाल ही में केंद्र सरकार ने Vice Admiral Dinesh Kumar Tripathi को नया नौसेना प्रमुख नियुक्त किया है। गौरतलब है कि 30 अप्रैल 2024 से यह अपना कार्यभार संभालेंगे। वर्तमान में ये नौसेना स्टाफ उप प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं। बता दें कि Vice Admiral Dinesh Kumar Tripathi का जन्म 15 मई 1964 को हुआ था। 1 जुलाई 1985 को इन्हें भारतीय नौसेना की कार्यकारी शाखा में नियुक्त किया गया था। नौसेना में इनकी लगभग उनतालीस वर्षों की लंबी और विशिष्ट सेवा रही है। नौसेना उप प्रमुख के रूप में कार्यभार संभालने से पहले पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के रूप में भी इन्होंने कार्य किया। इसके अलावा इन्होंने विभिन्न महत्वपूर्ण परिचालन और स्टाफ नियुक्तियों पर भी कार्य किया है। चलिए अब जानते हैं भारतीय नौसेना के बारे में। भारतीय नौसेना की स्थापना वर्ष 1612 में ईस्ट India कंपनी द्वारा की गई थी। इसकी अध्यक्षता सर्वोच्च कमांडर के रूप में भारत के राष्ट्रपति करते हैं। भारतीय नौसेना के कुछ शुरुआती अभियानों में वर्ष 1961 में गोवा को पुर्तगाल से मुक्त कराने में इसका योगदान शामिल है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि 21 से 22 अप्रैल तक हमारे सभी स्टेट PCS के ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्सेज और टेस्ट सीरीज पर पूरे 40% की छूट है। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपनी सीट सुनिश्चित करें। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। भारतीय नौसेना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी स्थापना वर्ष 1612 में ईस्ट India कंपनी द्वारा की गई थी। दो, इसकी अध्यक्षता सर्वोच्च कमांडर के रूप में भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।